नमस्कार साथियो, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो पर जहां पार एक बार फिर से लाडली बहनों के लिए काफी बड़ी अपडेट मिलने वाली है आपको पता है कि साल 2023 में लाडली बहनों के लिए बहुत सारे उपहार प्रदान किये गए उसी प्रकार से साल 2024 में भी बहनों को उपहार मिलने वाले हैं जिसका पहला उपहार 20 जनवरी 2024 से सुरू होने वाला है इसके अलाबा बहुत सारे उपहार आपको आगे चलकर मिलने वाले हैं तो वह कौन से उपहार रहने वाले हैं जिसके मताबिक आपके लिए 1500 रुपे किस्त 25,000 रुपे किस्त इसके अलाबा बहनों के लिए बहुत सारा पैसा आबास मोबाइल और गैस जैसी सुविदाएं म तो इस पूरी अपडेट को आज किस वीडियो के माध्यम से आप सभी प्राप्त करने वाली हैं। यहां पर लगातार अपडेट के माध्यम से पूरी जानकारी प्रदान की जाती है। प्रदान की जाएगी। पूरे मध्द परदेश में करोडों महिलाओं के लिए सियोजना के तहत पंजीकरत कर लिया गया है। और बहुत जल्द उनके लिए पहली किस्त का पैसा प्राप्त होने वाला है। तो यह उपहार काफी बड़ा होने वाला है जो कि मध्द परदेश की बहुत सारी महिलाओं को मिल ले वाला है। इसके बाद हम आंगे बढ़ती हुए देख सकते हैं कि तीसरे उपहार में 5 साल तक फिरी रासन मिलेगा। मध्द परदेश में जिन महिलाओं के पास रासन कार्थ है उन सभी के लिए हर महीने का रासन केंदर और राज्य सरकार की मदद द्वारा पहुँचाया जा रहा है। आपके लिए मद्द परदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही किसान का लियान योजना और केंदर सरकार द्वारा चलाई जा रही पीम किसान सम्मान निधी योजना के तहत 6,000 प्लस 6,000 12,000 रुपे की रासी का लाव आपको प्राप्त होने वाला है मतलब आपके लिए अबर कारण के तहत पंजी किया जाएगा हर महीने आपके लिए 15,000 रुपे की रासी परदान की जाएगा मतलब लाडली बेहना योजना किस्त का पैसा बहुत जल्द बढ़ाया जाने वाला है इस प्रकार से आपके लिए हर महीने 15,000 रुपे की रासी प्राप्त होगी इसक कि आपको पता है कि बारवी कक्षा में छात्राओं के लिए टॉप करने पार इस योजना के तहत लाभानवित किया जाता है इसके बाद हम लैप्टॉप योजना की बात करें तो मद्द प्रदेश में जिन छात्राओं द्वारा 60, 65 या 70% से अधिक अंक हासिल किये जाएंगे उनके लिए इस योजना के तहत 25,000 रुपे की रासी प्रदान की जाएगी अंत में मुबाइल फोन योजना भी मद्द प्रदेश में बहुत जल्द सुरू हो सकती है इसका लाभ आप सभी महिलाओं तक पहुचेगा तो आपके लिए यहाँ पर 5 उपहारों से जुड़ी ब आजा की गई ऐसी ही अपडेट इस चैनल के माध्यम से हम लगातार ला रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए ऐसी अपडेट देखती रहें धन्यवाद